तो हम देखते हैं कि जब हम बात कर रहे हैं सोशल सिस्टम की या पॉलिटिकल सिस्टम की, तो अपने आप ही एक बात निकल के आती है कि Origin Of State, राज्य की उत्पत्ति कैसे होती है। उत्पत्ति के क्वेश्चन पे अलग-अलग समय में अलग-अलग विद्वान काम करते हैं। अगर हम देखें तो बुद्ध जो है वो राज्य की उत्पत्ति को एक अलग तरह से मानते हैं। मनुस्मृति में राज्य की उत्पत्ति एक अलग तरह से होती है जिसमें डिवाइन और सोशल कॉन्ट्रैक्ट दोनों आते हैं। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अगर सेम क्वेश्चन जो है सुकरात से ग्रीस के अंदर भी लगभग ढाई हजार साल पहले ही यही क्वेश्चन उनसे भी पूछा जा रहा है कि राज्य की उत्पत्ति कैसे होती है या राज्य क्यों बना। इससे पहले के जो धार्मिक कह सकते हैं, यहाँ पे अगर सनातनी देखें या ग्रीक के अंदर सोफिस्ट जो थे वो उसका एक्सप्लेनेशन कहते हैं कि गॉड ने या ईश्वर ने राज्य को बनाया है। अब राज्य को चलाने के लिए क्या जरूरी है? एक राजा की जरूरत है, एक किंग की जरूरत है, एक रूलर की जरूरत है। वो रूलर जो है वो राज्य ईश्वर की मर्जी के अकॉर्डिंग राज्य को चला रहा है, इसलिए सभी को उस रूलर की बात माननी चाहिए। वो जो भी कर रहा है राज्य की बेहतरी के लिए, राज्य के भले के लिए कर रहा है। तो ये आइडिया ऑलमोस्ट हर जगह पे था। इंडिया के अंदर थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड आइडिया था जिसको चैलेंज करते हैं बुद्ध स्वयं, कि आइडिया जो था कि राज्य को गॉड ने बनाया है, उसको चलाने के लिए जो कास्ट सिस्टम हमारे यहाँ था उस कास्ट सिस्टम में क्षत्रिय कास्ट को वो काम दिया गया है और ऊपर उसके गाइड करने के लिए ब्राह्मण्स हैं और ब्राह्मण क्षत्रिय और व्यापार करने के लिए वैश्य जो हैं और लास्ट जो है शूद्र कह सकते हैं। ये जो चार वर्ण में बांटे गए। और तो बहुत से थिंकर्स ये मानते हैं कि अलग-अलग जो टेक्स्ट हैं उसके अंदर माना जाता है कि ये अलग-अलग कार्य के आधार पे है, लेकिन बुद्ध इसकी आलोचना करते हैं और पूरे जो आइडिया है फिलॉसफी का जो वर्ण आश्रम पे बेस्ड है या कह सकते हैं वर्ण जो है उनके बेस पे, बेस पे है, बेस्ड है। तो वहां पे अगर आप देखेंगे तो उसकी आलोचना करते हैं कि जिस तरह से एक्सप्लेनेशन है कि ब्राह्मण जो है ब्रह्मा के मुख से पैदा होते हैं, तो ये जो डायलॉग है इनका, जब ये लिख रहे हैं अग्निसूत्र के, तो ये डायलॉग में ये बताते हैं कि ये एक बोगस कहानी, ये गलत कहानी है जो समाज में हायरार्की बनाए रखने के लिए की गई कि ब्राह्मण ब्रह्मा के मुख से और क्षत्रिय जो भुजाओं से, वैश्य जांघों से और शूद्र पैरों से। बोले कि ऐसा ये साइंटिफिकली या वैज्ञानिक रूप से, क्योंकि इन बुद्ध का पूरा जो फोकस था वो किस पे था? तर्क और विज्ञान पे, कि वैज्ञानिक रूप से या तर्क के रूप से ये पॉसिबल नहीं है कि कोई किसी के मुख से पैदा हो जाए। तो इस पूरे जो कास्ट सिस्टम की जो हायरार्की थी, बुद्ध उसको नकार देते हैं, बोलते हैं ये रियल नहीं है, ये एक ऐसी चीज है जो मनुष्य द्वारा बनाई गई। सेम चीज को अगर हम ग्रीक फिलोसफी में देखें सुकरात के समय में, तो सुकरात भी यही कह रहे हैं कि जो धर्म के अनुसार जो राजा अपॉइंट हुआ है वो ऐसा नहीं कि ईश्वर ने ही भेजा है, इसका मतलब है कि ईश्वर ने हम सबको इक्वल बनाया है और उनमें से ही, हम में से ही कोई एक राजा आ गया। और उसका नतीजा हम जानते हैं कि सुकरात को जहर का प्याला पीना पड़ा ऐसी बातें करने के लिए। बुद्ध के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि बुद्ध बहुत, इनकी फैमिली कह सकते हैं बहुत पावरफुल थी, लेकिन इनके जो आइडियाज हैं वो रेवोल्यूशनरी, जिसको हम क्रांतिकारी बोलेंगे, कि पूरे जो आइडिया है सोशल सिस्टम को ही बदल देते हैं, एक नई व्यवस्था लाते हैं जिसमें लोग जो परेशान हैं या जो सबसे नीचे की श्रेणी में है उसके भी मुक्ति का मार्ग खुल जाता है। अब ये कहते हैं जो Origin Of State है as a quasi contractual arrangement, और इसी चीज को अगर हम क्वासी कॉन्ट्रेक्चुअल अरेंजमेंट देखें तो सेम चीजें हम बाद के जो मॉडर्न यूरोपियन थिंकर्स हैं, जो हॉब्स, लॉक और रूसो, ये तीनों ही इस कॉन्ट्रेक्चुअल अरेंजमेंट की बात करते हैं कि मनुष्य जो ईश्वर द्वारा, राज्य जो है ईश्वर द्वारा बनाई गई चीज नहीं है, बल्कि हम सब लोगों ने अपनी सहमति से राज्य को कुछ शक्ति दी है। उसको अलग-अलग लोगों का, हॉब्स का आइडिया अलग है, लॉक का आइडिया अलग है, रूसो का आइडिया अलग है, लेकिन सभी इस चीज में बिलीव करते हैं कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, जिसको ये क्वासी कॉन्ट्रेक्चुअल अरेंजमेंट बोल रहे हैं, under which the king agrees to perform. अब उसका काम क्या है, अगर हॉब्स को देखें तो किंग के पास एब्सोल्यूट पावर दी जाएगी, किंग के पास है नहीं, धार्मिक रूप से या ईश्वरीय शक्ति के अकॉर्डिंग नहीं है, हम दे रहे हैं, जनता उसको दे रही है ये शक्ति। लॉक कहते हैं कि अगर उसको सक्सेसफुल हो जाता है, करता है सही ढंग से, तो आप उसके साथ रहिए, अदरवाइज उसको बदल सकते हैं। हॉब्स ये आपको लिबर्टी नहीं देते। अब यहाँ पे अगर हम बुद्ध के ऊपर आए, अगर हम रूसो को भी देख ले तो रूसो का जो आइडिया है वो कहते हैं कि जनता को डिसाइड करना चाहिए, कोई भी पॉलिसी कोई भी चीज जनता डिसाइड करेगी। वो यहाँ पे कहते हैं किंग जो है, जो व्यक्ति बनेगा, जो राजा बनेगा, वो एग्री होना चाहिए परफॉर्म स्पेसिफिक फंक्शन, कुछ कार्य करने के लिए राजा की उपाधि दी गई है, ना कि एंजॉय करने के लिए, ना कि दूसरों का शोषण करने के लिए या अपनी संपत्ति को बढ़ाने के लिए।
On behalf of the people, जनता के बिहाफ पे राजा को। अगर मॉडर्न डेमोक्रेसी आज के समझे तो चाहे कोई प्रधानमंत्री हो चाहे कोई राष्ट्रपति हो, उसको लोगों ने इसलिए नहीं बनाया कि वो लग्जरियस लाइफ जी सके। इसको लोगों ने प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या विधायक या एमपी इसलिए बनाया है कि वो जनता को पे बैक कर सके, वो जनता के बिहाफ पे काम कर सके, लॉ एंड ऑर्डर बना सके, इस तरह की चीजें कर सके। क्योंकि हर व्यक्ति इतना नहीं कर सकता, हर व्यक्ति पॉलिसी नहीं बना सकता, हर व्यक्ति हर काम नहीं कर सकता, तो इसलिए उन्होंने बिहाफ पे काम किया। In return for certain rights, अब इसको हम जब किसी को दूसरे को शक्ति देते हैं तो अपने कुछ अधिकार भी छोड़ देते हैं। जैसे कि अब हमने पार्लियामेंट को ये शक्ति दी है कि हमारे लिए लॉ बना सकता है, तो अब वो अगर कोई लॉ बड़ा बनाता है, चाहे वो ट्रैफिक के नियम बनाए, चाहे वो टैक्स को बनाए, जैसे आज के समय में अगर देखें तो हमने किसी सरकार को ये अनुमति दी है कि हमारे लिए वो लॉ बनाए, तो जीएसटी हो या दूसरी चीजें हो या कोई भी टैक्स लगाना या वेलफेयर का काम करना, वो हमारे बिहाफ पे कर रहा है, ना कि वो चाहे वो वेलफेयर की कोई स्कीम चलाना, तो ऐसा नहीं कि वो अपने पैसे हमको दे रहा, हमारे ही टैक्सेस के पैसे हैं, वो हमको रिटर्न बैक कर रहा है किस तरह से, क्योंकि हर आदमी पॉलिसीज नहीं बना सकता, इसलिए हमने एक पार्लियामेंट बनाई, एक विधानसभा बनाई है इन सब चीजों को करने के लिए। और इसी चीज को बुद्ध उसी समय कहते हैं कि एक क्वासी कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट है, पूरी तरह से कॉन्ट्रेक्चुअल नहीं है, कहीं ना कहीं उसमें मोरालिटी भी है, कहीं ना कहीं दूसरी चीजें भी हैं, हमारे बिलीफ सिस्टम भी है, लेकिन एक कॉन्ट्रैक्ट है, ना कि ये डिवाइन थ्योरी है कि ईश्वर ने ही राज्य को ऐसा बनाया है। The view of kingship is not that of universal emperor. अब ये बोले किंगशिप जो राजशाही है वो कैसी है कि वो कह रहे कि यूनिवर्सल एम्परर की नहीं है, the Chakravarti but is the great appointee. मतलब यूनिवर्सल चक्रवर्ती को कह सकते, चक्रवर्ती यहाँ पे इसलिए लिखा है जैसे हमने बताया कि पाली में इसको चक्रवर्ती कहते हैं, चक्रवर्ती सम्राट की बात है, जैसे कि वो सम्राट जो है वो यूनिवर्स का सम्राट है, उसकी आ, काम क्या है, अपने जो राज्य है उसको विस्तार करना और राज्य के विस्तार के साथ साथ यूनिवर्सल एम्परर बनना कि वो सभी का राजा है। और तो ये बोले कि ये ऐसी स्थिति नहीं है कि राजा को किसी ने अपॉइंट नहीं किया है, वो चक्रवर्ती नहीं है, बट कि अपॉइंट किया है लेकिन वो किसने, जनता ने किया है, ना कि ईश्वर द्वारा अपॉइंटेड है। तो राजा को बहुत ह्यूमन की कैटेगरी में लाना, अभी तक राजा को माना जाता he is the representative of God on earth. अभी तक ये माना जा रहा है कि राजा जो है वो ईश्वर का ही अवतार है जो यहाँ पे राज्य करने के लिए बनाया गया है, तो उसके खिलाफ कोई षड्यंत्र, उसके खिलाफ कोई आ, काम सीधे सीधे ईश्वर के खिलाफ माना जाएगा। अब ये कह रहे कि नहीं, basis of kingship involve psychological factor rather than the divine will. अब ये बोल रहा है कि आ, फिर से वही सोशल कॉन्ट्रैक्ट का आइडिया आ जाएगा कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट हमने क्यों किया, क्योंकि लोग आपस में किसी नियम को नहीं मान रहे हैं। कई बार हम जिस नियम को मान रहे हैं दूसरा नहीं मान रहा है। तो एक ऐसी व्यवस्था हो कि जहां पे ये फोर्स किया जाए, ये बाइंड किया जाए कि सभी लोग एक नियम को मानेंगे अनटिल कि कलेक्टिवली फिर उस नियम को ना बदल दिया जाए। ये सेम चीज सोशल कॉन्ट्रैक्ट या कह सकते हैं सामाजिक समझौते का जो आइडिया है उसको ही रिफ्लेक्ट कर रहा है, उसी को बता रहा है कि सामाजिक समझौता है जो कि मनोवैज्ञानिक रूप से है, क्योंकि एग्जैक्टली किसी को नहीं मालूम कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन हमको ये लग रहा है आज की परिस्थिति में कि ये चीजें सही है, तो उस।